ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
तो अब हम करेंगे Srimad Bhagavatam कैंटो पहला, अध्याय आठवां, श्लोक संख्या छठा। तो हमने अभी तक सुना कि किस तरीके से ध्रुव धूर्त दुर्योधन उनके दल दल ने छल करके अजात शत्रु युधिष्ठिर का राज्य छीन लिया था, लेकिन बाद में दुर्योधन मारा गया, सारे लोग मारे गए और सब लोग दुखी थे और वहाँ पर बैठे थे, सबका रिचुअल उन्होंने अंतिम संस्कार किया था। उसके बाद क्या होता है सुनते हैं। राजा राजा युधिष्ठिर ने आगे क्या किया अपने साम्राज्य को फैलाने के लिए, ताकि समाज में एक परफेक्ट राजा आ सके जो कि कृष्ण भावनामृत को बढ़ाए। हम्म? तो इस प्रकार से उन्होंने अपना साम्राज्य फैलाने के लिए क्या किया? याजयित्वाश्वमेघदस्त त्रिभुरुक्तम कल्पते कल्पकै ततयाशः पावनम दिक्षु शतमन्यो इव अतनोत। भगवान श्री कृष्ण ने महाराज युधिष्ठिर से तीन श्रेष्ठ अश्वमेघ यज्ञ संपन्न कराए। तीन अश्वमेघ यज्ञ कराए और इस तरह उनकी पवित्र ख्याति सौ यज्ञ करने वाले इंद्र की तरह सर्व दिशाओं में फैल गई। तो ऐसा कहा जाता है, जैसे मैं अभी बोल रहा था, हम डिस्कस कर रहे थे Bhagavad Gita में, कि यदि हम वैदिक कर्म कांडों को करते हैं तो हम इंद्र और ब्रह्मा के पद को प्राप्त कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं, लेकिन वो पद प्राप्त करने योग्य नहीं है, क्योंकि वो मिश्रित भक्ति है, शुद्ध भक्ति नहीं है। हमने चर्चा करी थी कैसे भगवान के पार्षद, भगवान के वैष्णव लोग, शुद्ध वैष्णव लोग देवी देवताओं से भी ऊंची पोजीशन है, वास्तव में है। बड़े साधारण से लगने वाले लोग जैसे श्रील प्रभुपाद, हाँ, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, भक्ति विनोद ठाकुर, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर और उनके शिष्य, उनके शिष्य, उनके शिष्य बड़े साधारण से व्यक्ति लगते हैं, लेकिन वास्तव में उनकी पोजीशन देवी देवताओं से बहुत ऊंची है, क्योंकि देवी देवताओं की भक्ति मिश्रित भक्ति है। हालांकि वो भी भक्त हैं, लेकिन ये भाई ये भी भक्त हैं, इनकी भक्ति शुद्ध भक्ति है, इसलिए इन्हें कोई पद पोजीशन कोई नहीं चाहिए। इसलिए संसार में साधारण एकदम बनकर, हाँ, केवल धोती कुर्ता पहनते थे, धोती पहनते थे। भक्ति विनोद ठाकुर तो अक्सर हम देखते हैं कि ऊपर का कपड़ा भी नहीं पहना है, नाम जप रहे हैं, एकदम साधारण, हाँ, और इस तरीके से लोग उनको सहजता से ले लेते हैं। तो यदि कोई वैदिक कर्मकांड करे तो इंद्र पद को प्राप्त कर सकता है। तो इंद्र ने सौ अश्वमेघ यज्ञ किए। एक्चुअली में सौ अश्वमेघ यज्ञ करके आप इंद्र की पोजीशन को प्राप्त कर लेते हो। इसलिए जब कोई यज्ञ करता है तो इंद्र परेशान हो जाते हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है, लेकिन महाराज युधिष्ठिर ने केवल तीन यज्ञ किए, हम्म, केवल तीन यज्ञ। और युधिष्ठिर महाराज ने युधिष्ठिर महाराज ने तीन यज्ञ किए और इंद्र महाराज इंद्र ने सौ यज्ञ यज्ञ किए। फिर भी बता रहे हैं कि युधिष्ठिर महाराज की ख्याति हम्म, सौ यज्ञ करने वाले इंद्र की तरह सारे दिशाओं में फैल गई। हम्म, तो यहाँ पर यह समझ में आता है कि भक्त भी यज्ञ करता है, माना जैसे इन्होंने भी यज्ञ किया, लेकिन भक्त का यज्ञ केवल कृष्ण की प्रसन्नता के लिए है। और इस प्रकार से कलयुग में हम लोग भी रोज यज्ञ करते हैं। किस प्रकार? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस प्रकार से हम सब लोग रोज यज्ञ करते हैं, लेकिन ये यज्ञ जो है ये कृष्ण की प्रसन्नता के लिए किया जाता है। हम्म? और वैदिक अनुष्ठान यज्ञ किसी ना किसी धन, समृद्धि, पत्नी, पुत्र वगैरह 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 उसके लिए किया जाता है, लेकिन इस यज्ञ में कोई इच्छा नहीं है। इसलिए एक भक्त की ख्याति पूरे संसार में फैल जाती है। जैसे कि श्रील प्रभुपाद में बता रहा था, कितने लोग आए संसार में, हाँ, जिनका बहुत नाम हुआ, लेकिन कभी किसी की ऐसी पूजा नहीं करी गई, हम्म, जैसे श्रील प्रभुपाद की। आज पूरे संसार में चाहे अंग्रेज हो, चाहे देशी हो, विदेशी हो, सब लोग उनको पूजते हैं। हम्म, तो इस प्रकार से भक्त के रूप में ख्याति होना वास्तव में सही ख्याति है। हम लोग रामानंद राय की चर्चा सुन रहे हैं, अ, श्री चैतन्य चरितामृत में, और ये प्रश्न उनसे पूछे जाने पर कि सबसे बढ़िया ख्याति क्या है, क्या है रियल फेम क्या है, तो यही आंसर देते हैं कि भगवान के भक्त के रूप में जाना जाना। तो युधिष्ठिर महाराज केवल तीन यज्ञ करके वो ख्याति प्राप्त कर गए, लेकिन उन्होंने किसी ख्याति के लिए नहीं किया था, उन्होंने भगवान की प्रसन्नता के लिए किया था। जैसे कि अर्जुन ने भगवान की प्रसन्नता के लिए युद्ध किया था, युधिष्ठिर महाराज ने भगवान की प्रसन्नता के लिए अश्वमेध यज्ञ किए, हम्म, ताकि उनका एक तरह से साम्राज्य फैल सके और वो कृष्ण भक्ति को चारों तरफ फैला सकें। हाँ, तो उन्होंने उतनी ही ख्याति को प्राप्त किया। ओके, आगे चलते हैं। आमंत्र्य पांडुपुत्रान च सैन्य उद्धव संयुतः द्वैपायन आदि भी विप्रे पूजितः प्रतिपूजितः। फिर भगवान श्री कृष्ण ने सात्यकी तथा उद्धव के साथ प्रस्थान करने की तैयारी करी। तो ये समय है जब युद्ध समाप्त हो रहा था, हो गया था। हाँ, युद्ध समाप्त हो गया था। आपने पहले भी सुना था कि युद्ध समाप्त होते होते भी कुछ कुछ हो गया था गड़बड़ अश्वत्थामा से। अभी फिर कुछ गड़बड़ होने की आश-, आशंका है जो आप सुनेंगे आगे। तो युद्ध समाप्त हो गया है, भगवान अब जाने की तैयारी कर रहे हैं। कहाँ पर? द्वारका में जाने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि वो द्वारका से स्पेशली इस युद्ध के लिए यहाँ पर आए थे और बलराम जी ने युद्ध में पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया था और बलराम जी उस वक्त तीर्थ स्थानों में निकल गए थे। ठीक है, तो कृष्ण जो है अब वापस जाने की तैयारी कर रहे हैं उद्धव के साथ। उन्होंने श्री व्यासदेव आदि ब्राह्मणों से पूजित होने के बाद पांडु पुत्रों को आमंत्रित किया। हम्म? उन्होंने व्यासदेव आदि ब्राह्मणों से पूजित होने के बाद पांडु पुत्रों को आमंत्रित किया। भगवान ने सबू, सब, सभी का समुचित अभिवादन किया। हम्म? तो यानी कि व्यास किसने, सभी जानते थे वहां पर व्यासदेव थे। व्यासदेव कितने बड़े हैं भगवान से, बहुत ही इस संसार की दृष्टि देखा जाए व्यासदेव तो बहुत बड़े हैं, हाँ, संसारिक एज के हिसाब से, लेकिन सभी जानते थे कि कृष्ण हाँ भगवान है। हम्म? तो इसलिए व्यासदेव और ब्राह्मण सभी ने भगवान का पूजा करी और उनके बाद पांडु पुत्रों को आमंत्रित किया गया और भगवान ने सभी का समुचित अभिवादन किया कि ऑल्दो भगवान पूजनीय थे सभी के द्वारा। भगवान किसी वर्णाश्रम में नहीं आते हैं। वैसे तो भगवान क्षत्रिय थे यहाँ पर, यहाँ पर देखा जाए तो। जब वृंदावन में थे तो भगवान गोप थे, अब भगवान क्षत्रिय का रोल अपना कर रहे हैं, अपना रहे हैं। तो क्षत्रिय होने के नाते वो ब्राह्मणों से पूजा नहीं ले सकते वास्तव में, उन्हें ब्राह्मणों का सम्मान करना चाहिए। लेकिन वहाँ पर तो सारे ब्राह्मण, व्यासदेव जैसे व्यक्ति भी उनकी पूजा करने को तैयार थे, क्योंकि भगवान क्षत्रिय शूद्र वैश्य थोड़े होते हैं, भगवान तो सारे वर्णों से ऊपर हैं। हम्म? लेकिन फिर भी उन्होंने ब्राह्मण ने पूजा करी। अब भगवान ने भी बदले में इन सब का अभिवादन किया, ये दिखाने के लिए कि क्या एक क्षत्रिय का धर्म बनता है, ये दिखाने के लिए कि ब्राह्मणों की कितनी, या वैष्णवों की समझिए कि वैष्णवों की कितनी महत्वता है संसार में, क्योंकि वो भगवान की भक्ति प्रदान करते हैं जो कि किसी भी कीमत पर खरीदी नहीं जा सकती है, केवल एक भक्त के हृदय से हमारे हृदय में ट्रांसफ़र होती है। हम्म, तो इसलिए उनकी सबसे बड़ी महत्वपूर्ण रोल है। तो इसलिए भगवान ने सभी का अभिवादन किया। हम्म, भगवान ने दिखाया this is the role. जैसे भगवान ने सुदा नारद जी उनके भी पैर धोए, इवन हमारे पास ये सुदामा विप्र जब उनके पास आए तो उनके भी पैर धोए। तो इस प्रकार से भगवान दिखाते हैं कि ऑल्दो वो भगवान है, लेकिन वर्णाश्रम के अनुसार वो एक छोटे होने का रोल अपना रहे हैं। इसलिए क्षत्रिय का धर्म है कि वो वैष्णव की सत्कार करे, उनका पूजा करे। और बाकी फिर सोचिए, बाकी जो वैश्य है, शूद्र है, उनका तो क्या रोल बनता है। हाँ, तो सबसे इम्पोर्टेंट हमारे जीवन में आ, ये वैष्णव लोग, क्योंकि ये हमें जीवन जीने की डायरेक्शन देते हैं, लेकिन समहाउ हम उनके प्रति भी उतनी रिस्पेक्ट नहीं पैदा कर पाते। हुँ? तो ये बड़ा ज़रूरी है। इसलिए सारे शास्त्रों में बोला गया कि साक्षात धरित्वेन समस्त शास्त्रेण उक्तस्य तथा भावित एव सद्भि किंतु प्रभोर्य प्रिय तस्य वंदे गुरौ श्री चरणारविंदम। इसलिए उनको इतनी महत्वता दी गई समाज में कि सारे शास्त्र यही कहते हैं, साक्षात धरित्वेन समस्त शास्त्र, हाँ, कि उनकी क्या पोजीशन होनी चाहिए। तो भगवान उस पोजीशन को स्थापित करने के लिए कई बार ऐसे एग्जाम्पल देंगे कि हमें कैसे करना चाहिए वैष्णव के साथ चरित्र। ओके, गंतुम कृतमपि ब्रह्मन द्वारकाम रथम आस्थिता उपलेभे अभिधावन्तीम उत्तराम भयविवलाम। भयविवलाम। जो ही वे द्वारका प्रस्थान करने के लिए रथ पर सवार हुए, तभी उन्होंने भयभीत उत्तरा को तेजी से उनकी ओर आते हुए देखा। भयभीत उत्तरा भगवान की तरफ तेजी से भागते हुए आ रही है। तो भक्त लोग संकट में भगवान की तरफ जाते हैं। कितने संकट आए भक्तों के जीवन में भगवान के रहते रहते पांडवों के ऊपर, लेकिन फिर भी उनकी भगवान के प्रति श्रद्धा नहीं जाती है। वो कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं किसी भी हालत में।
और अगर वो जानते हैं कि रक्षा करेंगे तो कृष्ण करेंगे, नहीं तो हम मर जाएंगे, क्योंकि यदि कृष्ण चाहते हैं कि मर जाएं तो मर ही जाएं, इसलिए वो हर हाल में कृष्ण के पास ही जाते हैं। और उत्तरा ने कहा, पाहि पाहि महायोगिन देव देवे जगतपते नान्यम त्वद भयम पश्ये यत्र मृत्यु परस्परम। उत्तरा ने कहा, हे देवाधिदेव, हे ब्रह्मांड के स्वामी, हम्म, पाही पाही, आप सबसे महान योगी हैं, कृपया मेरी रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए, क्योंकि इस द्वैतपूर्ण जगत में मुझे मृत्यु के पास से बचाने वाला आपके अतिरिक्त अन्य कोई नहीं है। अब यहाँ पे आपको लगेगा कि अभी तो आप कह रहे थे कि भगवान वैष्णव कुछ चाहते नहीं है, हुँ? तो ये क्यों अपने प्राणों की रक्षा चाहती है? ये तो पांडवों के ही उसमें है, कुल में है, तो पांडु तो शुद्ध भक्त हैं, वो तो प्राणों की रक्षा भी नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पर उत्तरा अपने प्राणों की रक्षा क्यों मांग रही है भगवान से? कह रही है कि कोई और नहीं बचा सकता। तो इसको समझने के लिए अगला श्लोक सुनिए। अभिद्रवती मामीश सरस्त पतास यशो विभो कामं दहतु माम नाथ मामे गर्भो निपात्याम निपात्यताम। हे प्रभु, आप सर्वशक्तिमान हैं, एक दहकता हुआ लोहे का बाण मेरी ओर आ रहा है। मेरे प्रभु, यदि आपकी इच्छा हो तो मुझे भले ही जला दें, लेकिन यह मेरे गर्भ को जलाकर गर्भपात ना करे। हे प्रभु, कृपया मेरे पर इतना अनुग्रह करें। तो उत्तरा ने क्या देखा कि एक भयानक बाण उसकी तरफ आ रहा है, तुरंत वो भगवान की तरफ बोली और क्या बोलती है, जैसा कि पिछले श्लोक से कंफ्यूजन हो सकती थी कि उत्तरा अपने प्राणों की रक्षा कर रही है, लेकिन यहाँ पे कहती है यदि आप चाहते हैं तो मैं मर जाऊं, नो प्रॉब्लम, यदि प्रभु आपकी इच्छा हो तो भले ही जला दें, लेकिन मेरे गर्भ की रक्षा करें। क्यों रक्षा करें? क्योंकि गर्भ में एक वैष्णव जीव है, और वैष्णव की रक्षा सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट भगवान के लिए कौन है? नमो ब्राह्मणे देवे गौ ब्राह्मण हिताय च। ये वैष्णव ही भगवान के लिए सबसे प्रिय हैं, इसलिए वैष्णव की रक्षा अवश्य ही होनी चाहिए। ठीक है, रक्षा किसको कहते हैं हमने पहले भी डिस्कस किया था। तो बच्चे क्या हैं? बच्चे हमारी आगे की धरोहर हैं। आज हम देखते हैं कि हमारे बच्चे, खासतौर पे गुरुकुल के बच्चे, हाँ, हर हर किसी में कमियां होती हैं, हमारे अंदर भी कमियां उनके अंदर भी होंगी ही, लेकिन कुछ ऐसे वो एटिकेट सीख गए हैं, कुछ ऐसे हैबिट्स उनकी हो गई हैं कि जब समाज के लोग उन्हें देखते हैं तो एकदम से चकरा जाते हैं, ये कहाँ से दिव्य बालक कहाँ से आए? हुँ? क्योंकि वो देखते हैं कि हमारे बालक तो बिल्कुल, हाँ, उनके आप, आप देखिए इन लोगों के साथ में बैठिए थोड़ी देर और किसी आम बच्चों के साथ बैठिए, आपको डिफरेंस ऐसा इतना भयंकर डिफरेंस आएगा। वर्ड भयंकर जानबूझ के बोला गया क्योंकि डिफरेंस एक्सप्लेनेबल नहीं है, इतना बड़ा डिफरेंस होता है। हाँ, भावनाओं में, जीवन मतलब बोलने के तरीके में, इच्छाओं में बहुत बड़ा डिफरेंस है। हाँ, तो हम भी यही उत्तरा के पद चिन्हों पर चलते हुए हमारा भी यही दायित्व बनता है कि हम अपने बच्चों की रक्षा करें। जैसे उत्तरा अपने बच्चे की रक्षा करना चाहती थी, लेकिन वो रक्षा वास्तव में क्या है? वो रक्षा है यदि वो कृष्ण भक्त बन सके। हुँ? यदि वो फल फूल के बड़े हो गए तो खा फा, फालतू में पृथ्वी पर अपने पूरे जीवन काल में कितना मल गिराएंगे अपने शरीर से निकाल निकाल के, हुँ? कितनी गंदगी गिराएंगे, केवल एक भार की तरह इस संसार में रहेंगे और किसी का फायदा नहीं होगा उनसे। यदि वो कृष्ण भक्त नहीं बन पाए, यदि वो वैष्णव नहीं बन पाए, प्रचार नहीं कर पाए, तो इनका जीना मरना सब वेस्ट है। आज वो हमारे बच्चे हैं, कल किसी और के बच्चा पैदा बन के पैदा होंगे, परसों किसी और के बच्चे पैदा बन, बन के पैदा होंगे। हुँ? जैसे सैकड़ों लोग, सैकड़ों मच्छर रोज पैदा होते हैं, सैकड़ों गलत बोल दिया, मिलियंस या बिलियंस, पता नहीं कितने मच्छर रोज पैदा होते हैं और उतने ही रोज मर जाते हैं। कोई पूछता है कौन सा मच्छर मरा कौन सा नहीं मरा? उसी तरह से हजारों करोड़ों लोग पैदा हो रहे हैं और मर रहे हैं। It is useless life and useless death. इसलिए हमें अपने इन धरोहरों की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि आगे कृष्ण भक्ति की मशाल यही लोग लेके आगे बढ़ेंगे। तो उत्तरा भी उसी पद चिन्हों पर बोलती है कि यदि आपको मुझे जलाना है तो जला लीजिए, लेकिन मेरी ये जो संतान है, हाँ, इसको गर्भपात ना होने दीजिए। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। श्रील प्रभुपाद से कई बार लोग बोलते थे, प्रभुपाद आप कह रहे हो कि what is वैदिक कल्चर बहुत अच्छा था, हुँ? सब कुछ बढ़िया चलता था, सारा चीज़ सही चलती थी, लेकिन आपने देखा है कई कुछ आंकड़े वो बोलते थे, उनमें से एक आंकड़ा है लिटरेसी रेट। <clears throat> देखिए उस ज़माने में लिटरेसी रेट यानी कि अनपढ़ अनपढ़ और पढ़े लिखों का रेशो, माना पहले के ज़माने में वो बताते थे कि सौ लोगों में नब्बे लोग अनपढ़ होते थे और दस लोग पढ़े लिखे होते थे। हुँ? और वो बोलते थे कि एक माँ जब बच्चे को पैदा करती है तो दस बच्चे पैदा करती थी तो पाँच छः तो मर ही जाते थे और चार पाँच बचते थे। हाँ, तो प्रभुपाद का आंसर उनके लिए यही होता था कि what about the figure of abortion. आप अगर अबॉर्शन की फिगर को कैलकुलेट कर लेंगे तो आपको लगेगा कि अब जो है पचास बच्चे पैदा होते हैं लेकिन केवल दस ही बचते हैं, क्योंकि चालीस का तो हज़ारों लाखों हॉस्पिटल्स में अबॉर्शन हो जाता है। हम्म, पंद्रह पंद्रह साल में लड़कियां माँ बन जाती हैं और क्या करें वो, हाँ, तो वो जाके अबॉर्शन करती हैं, हम्म, और बाद में भी करती हैं। तो इस प्रकार से उत्तरा के जीवन से हमें देखता है कि वो कह रही है कि मैं मर जाऊं लेकिन ये ना मरे, हम्म, समहाउ। तो इस ये भाव हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमारी लिटरेसी रेट is useless, क्योंकि आज की डेट में हो सकता है नाइन्टी लोग पढ़े लिखे हों, दस लोग अनपढ़ हों, लेकिन वो ये नहीं जानते हैं कि मैं कौन हूँ।
अगर एक पागल से पूछा जाए, हाँ भैया कौन हो तुम, हाँ वो कहता है जी मैं नरेंद्र मोदी, हाँ या मैं ये मैं, यानी कि वो जानता ही नहीं। और माना वो इंग्लिश बोले, you know who I am, I am the prime minister of India Narendra Modi. हाँ, तो क्या वो बड़ा इंटेलिजेंट माना जाएगा simply because he speaking in English, या फ्रेंच या कोई और लैंग्वेज? तो इस पढ़ाई लिखाई का क्या फ़ायदा जब हम यही नहीं जानते कि मैं कौन हूँ। तो उसी तरह से आज के 90 लोग जो पढ़े लिखे हैं वो ये नहीं जानते हैं कि वो कौन है, भगवान कौन है। तो उस पढ़ाई लिखाई का क्या लाभ हुआ, क्योंकि अल्टीमेटली हम लोग सब भगवान के अंश हैं और असली चीज़ ही नहीं जानी। पहले के 90 लोग जो अनपढ़ थे वो 90 के 90 लोग जानते थे कि भगवान कौन है और हम कौन हैं। इसलिए वास्तविक पढ़ाई लिखाई, तो ये हम जब बता रहे थे कि आजकल अबॉर्शन के ऊपर बताना चाह रहा था कि कैसे उत्तरा अपने गर्भ को रक्षा के लिए भगवान के पास इतना तेज़ी से बच-, बची भागी। और मैंने आपको ये भी बताया कि वास्तविक रक्षा क्या है, केवल इनके स्वास्थ्य का ध्यान ना रखिए, हाँ पूरा जी तोड़ मेहनत कीजिए। क्या बनाने के लिए? डॉक्टर इंजीनियर बनाने के लिए नहीं, भक्त बनाने के लिए। अगर इसकी सैलरी कम रह गई तो क्या होगा? हाँ, तो क्या ज़्यादा सैलरी वाला यमराज के लोक में नहीं जाता है, भगवान के धाम में चला जाता है? जिसकी सैलरी 2 लाख रुपए पर मंथ होती है, क्या वो भगवान के धाम में चला जाता है simply because he is earning 2 lakhs? क्या भगवान उसको प्रेफरेंस देते हैं? क्या आईएएस ऑफिसर जिनको यहाँ पर रेड लाइट में प्रेफरेंस मिलती है, नरेंद्र मोदी, बड़े-बड़े मिनिस्टर, पॉलिटिकल लीडर्स, इन सबको हो सकता है यहाँ पर प्रेफरेंसेस मिलती हों ट्रैफिक से लाइट्स में, लेकिन क्या इनको यमराज की लाइट्स में हम लोगों को अगर हम पढ़ लिख जाएँ तो कोई प्रेफरेंस मिलेगी? हम्म? नहीं मिलेगी। वहाँ पर हम लाइन में लगे खड़े होंगे अपने जुर्मों के सज़ा काटने के लिए। इसलिए यदि वास्तव में हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों की रक्षा हो तो उन्हें तो कम से कम भक्त बनाए बचपन से, क्योंकि हमने अपने बचपन से लेके बड़े होने तक न जाने कितने अपराध कर दिए, कितने पाप कर दिए। उसके बाद में 100 चूहे खा के हम लोग हज को चले हैं, लेकिन चलो चले तो सही कम से कम। लेकिन क्यों हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे भी 100 चूहे खाएं और फिर हज को चलें? कई लोग कहते हैं यार तुमने तो अपनी ज़िंदगी जी ली, इसको भी जीने दो। हाँ हमने जी नहीं है, अभी तो जिएंगे ज़िंदगी बच्चे। जो 25-30 साल में जो तुमने अपनी ज़िंदगी जी है ना, वही फल अब आगे की पूरी ज़िंदगी में काटोगे। हाँ, वास्तव में हमारी शॉर्ट साइटेड है हम लोग, हम वास्तव में देखते नहीं हैं कि क्या क्या होने वाला है, क्या हो रहा है जीवन में। हम्म? और हमें लगता है कि हम सुखी हैं, वास्तव में हम सुखी नहीं हैं। जैसा हमने एक बार आपको कहानी बताई थी कि एक मेले में एक आदमी को बोला गया आनंद, कुछ पल आनंद के, हम्म? तो उसने कहा बहुत बढ़िया है, अंदर घुस गया। हाँ, शॉर्ट में बताते हैं। और थोड़ी देर में बड़े, हाँ, बाहर निकला, बड़ा परेशान सा, हवा में उड़ा हुआ सा। तो दूसरे भाई ने भी अंदर घुस रहा था, तो उसने पूछा जी क्या है अंदर, क्या है? हाँ ये लिखा है आनंद के कुछ पल में बहुत बढ़िया है। तो क्या आपकी हालत कैसी है? खुशी में नाचते नाचते पागल हो गया, बाल खड़े हो गए, बिखर गए। हाँ, दूसरा व्यक्ति अंदर जाता है और अंदर जाते एक मुस्टंडा लंबा चौड़ा 8 फुट का उसको ऐसे उठा लेता है और उसके घूंसे, थप्पड़, लात, धमा धम धमा धम।
ना, और उसको उठा के थोड़ी देर में बाहर फेंक दिया जाता है। और वो बेचारा जब हम गिरते हैं ना, देखते हैं किसी ने देखा तो नहीं, चोट लगी है कि नहीं लगी, हम सबसे पहले देखें किसी ने देखा तो नहीं, तो देखता है किसी ने देखा तो नहीं, तभी एक आदमी आ रहा होता है, भैया ये क्या है, भैया बहुत बढ़िया जगह है, ज़रूर जाना आप। हम्म? तो इस तरह से हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को पिटवाता रहता है। उसी तरह से हम बोलते हैं, बेटा तूने तेरी शादी नहीं हुई, तेरा जीवन बेकार हो गया, हम्म? तूने ये नहीं किया, तेरा जीवन भी, तूने ये नहीं खाया, तेरा जीवन बेकार हो गया। वास्तव में कोई भी व्यक्ति अगर आंख बंद करके अपने जीवन के बारे में देखे, एनालाइज करे, हाँ, तो उसको समझ में आएगा कि उसने जीवन में मेहनत बहुत करी है, लेकिन बदले में उतना आनंद तो नहीं आया। हम भूल जाते हैं। जैसे मुझे याद है आज भी कि जब मैं अपनी एजुकेशन कर रहा था, हायर एजुकेशन कर रहा था, तो कितना स्ट्रेस था मेरे ऊपर। मैं सोचता था जीवन में बस ये एग्ज़ाम निकल जाए, बस उसके बाद मेरे जीवन में कुछ नहीं है। रात रात को सपने आते थे। हाँ, सोचिए हम इन सारे कष्टों को भूल चुके हैं। याद कीजिए जब माँ बाप ने थप्पड़ मारा था, कई बार आपकी मम्मियों ने पेंसिल की नोक गड़ाई होगी आपके बचपन में कभी। हमारे हमारे ज़माने में तो गड़ा दी जाती थी कई बार। हम्म? तो वो सारे पल हम क्योंकि भूल गए हैं, इसलिए हमें लगता है जीवन क्या आनंदमय है। हम्म? तो यही बात समझने की है। तो यही सोचते हुए हम्म, तो हम रक्षा के ऊपर ये सब बात कर रहे थे कि रक्षा वास्तविक क्या है। हम्म, एक श्लोक और पढ़ते हैं। तरही अत मुनि श्रेष्ठ पांडवा पंच सायकान आत्मनः अभिमुखान दीप्तान आलक्ष्य अस्त्राणि उपाददु। हे महान विचारकों, मुनियों में अग्रणी शौनक जी उस दहकते हुए ब्रह्मास्त्र को अपनी ओर आते देखकर पांचों पांडवों ने अपने अपने पांचों हथियार संभाले। ओहो, एक और ब्रह्मास्त्र। हम्म। जिस व्यक्ति को छोड़ दिया गया था वो व्यक्ति बाज नहीं आया है। हम्म, और उसने एक और ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया है उत्तरा के ऊपर, पांडवों के अंतिम चिन्ह को समाप्त करने के लिए। पहले पांच तो बच्चे मार ही दिए हैं पांडवों के, अब एक गर्भ में है उत्तरा के, है इनका उत्तराधिकारी, इसको भी समाप्त करने के लिए एक और ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया गया। और ये देखते ही सारे पांडवों ने अपने अपने हाथों में हथियार संभाल लिए। हम्म, अब देखते हैं क्या करेंगे। लेकिन आप जानते हैं कि ब्रह्मास्त्र तो ब्रह्मास्त्र है, वो साधारण अस्त्रों से रुकने वाला कहाँ है। पांच पांडवों में इतनी ताकत है कि वो ब्रह्मांड को रोक सकें। वो तो अर्जुन ने रोका था भगवान के आशीर्वाद से। यहाँ पर एक और ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया गया है। क्या इतनी देर में वो रोक पाएंगे? जितनी तेजी से वो बाण आ रहा है, क्या अपने हथियार को हाँ रोक पाएंगे उससे ब्रह्मास्त्र को? समय से रहने पर क्या उत्तरा के गर्भ की रक्षा हो पाएगी? उत्तरा के गर्भ में आखिर है कौन? ये जानने के लिए बने रहिए इस चैनल पर। आपसे जल्दी मुलाकात होगी। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय।